हेलो दोस्तों टेक टॉक में आपको स्वागत है मैं हूँ वरुन दोस्तों अगर आपके पास 8000 रुपे हैं और आप स्मार्टफोन लेने जा रहे हैं तो यह ब्लॉग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस व्लॉग में मैं आपको बताने जा रहा हूँ तीन ऐसे स्मार्टफोन उसके बारे में जो 8000 रुपे से कम कीमत पर आवलेबल हैं मार्केट में और सबसे अच्छे स्मार्टफोन है 8000 रुपे से कम कीमत पर यानि अगर आप इन तीनों में से कोई भी स्मार्टफोन को सलेक्ट करते हैं तो आप निरास नहीं होंगे और इनक पर पर जो स्मार्टफून है वो है Redmi 7, Redmi 7 आता है कुछ इन स्पेसिफिकेशन के साथ, Redmi 7 का जो डिस्प्लेय है वो 6.26 इंच का है, Gorilla Glass 5 से ये प्रोटेक्टेड रहता है, साथ ही ये स्मार्टफून स्प्लैस प्रूफ है, या निगलती से अगर इस पर पानी गिर भी जाता है तो ये खराब नहीं होगा, इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है, वो है Qualcomm Snapdragon 632, साथ ही दो मेमोरी वारियंट में ये स्मार्टफून अबलेबल है, पहला है 2GB RAM, 32GB इंटर्नल स्टोरेज, दूसरा है 3GB RAM और 32GB इंटर्नल स्टोरेज, दोनों जो मेमोरी वारियंट है वो 8000 र और इसमें जो बैटरी लगी हुई है, वो है 4000 मिलियंपार की, जो की चार्ज होती है 10W के पास्ट चार्जर के थूरू, रियर साइड में इसमें Xiaomi ने fingerprint sensor लगाया है, पर्फॉर्मेंस के आधार पे दोस्तों ये तीसरे नमबर पे है, दूसरे नमबर पे जो स्मार्टफून ह वो है Realme का 3i, Realme 3i आता है कुछ इन स्पेसिफिकेशन के साथ, दोस्तों इसका जो डिस्प्ले है वो है 6.2 इंच का जो की प्रोटेक्ट होता है Gorilla Glass 3 से, साथ है इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है, वो है MediaTek का Helio P60, दो मेमोरी वारियंट में ये उपलब्द है, पहला है 3GB RAM, 32GB Internal Storage, दूसरा है 4GB RAM और 64GB Internal Storage, जो 3GB RAM वाला वारियंट है वो 8000 रुपे से कम कीमत पर अबलेबल है मार्केट में, 4GB RAM वाला जो वारियंट है जिसके साथ 64GB का Internal Storage मिलता है, वो 8000 रुपे से ज़्यादा पर अबलेबल है, उसकी जो प्राइसिंग है वो 10,000 रुपे के कर भड़ जाए 8000 रुपे से नीचे आ जाए, इसमें जो कैमरा लगा हुआ है रियर साइड में, वो है dual wear कैमरा जिसमें primary sensor 13MP का है, साथ ही जो secondary sensor है, वो है 2MP का जो की depth sensor है, फ्रेंट कैमरा इसका 13MP का है और इसमें जो बैटरी लगी हुई है, वो है 4230 mAh की, दोस्तों आप चल specifications के साथ, दोस्तों Realme C3 का जो डिस्पले है, वो 6.5 इंच का है, प्रोटेक्टेड होता है, गोरिला ग्लास 3 से, इसमें जो प्रोसेसर लगा हुआ है, वो है MediaTek का Helio P70 साथ ही, ये दो मेमोरी वैलियंट में आता है, पहला है 3GB RAM, 32GB internal storage, दूसरा है 4GB RAM, 64GB internal storage, दोनों मेमोरी वैलियंट जो है, वो 8,000 रुपे से कम कीमत पर अबलेबल है मार्केट में, और इसमें जो rear camera लगा हुआ है, वो एक dual rear camera है, जिसमें primary sensor 12MP का है, और जो secondary sensor है, depth sensor वो 2MP का है, फ्रंट कैमरा दूस्तों इसका 5MP का है, इसमें जो बैटरी लगी हुई है, वो बहुत बड़ी है, पांच लियार में लिया, अमपायर की है, और performance के अधार पे ये number one position पर है, यानि तीनों smartphone में जो सबसे अच्छा performance देगा, वो number one पर है, और वो है real me का C3, साथ ही इन तीनों का जो look है, वो भी बहुत ही बहतरीन है, premium look है तीनों का, तो दोस्तों आप तीनों में से किसी भी smartphone को अगर select करेंगे, तो आप निरास नहीं होंगे, तो दोस्तों इस ब्लाग में फिल हाल इतना ही, अगर ये ब्लाग अच्छा लगा हो तो like करें, और अगर आप नहीं है तो इस चैनल को subscribe करना ना भूले, इस वीडियो को देखने के धन्यवाद,